नियाय प्रणानी का इस्तमाल करके जो देश के दलित आदी वासियुक अधिकारों पर हमला हो रहा है उसके खिलाफ एक जनान दोलन की शुरुआत है पहली बात हम यह कहना चाहते हैं दूसरी बात हम यह कहना चाहते हैं कल हम लोगों ने तमाम समाजिक संगट्नों से पॉलिडिकल पार्टी के लीडर से चाहे वो कॉंग्रेस हो चाहे वो भाजपा हो चाहे वो भहुजन समाज पार्टी हो चाहे वो चंद्रबाबु नाइडू की तेलकु देसम हो TRSO, समाजवादी पार्टी हो हमने तमाम पॉलिटिकल पार्टी के लीडर से निवेदिन किया है कि दलित और आधिवास्यों के अधिकारों पर ये जो सुप्रीम कोट के द्वारा सरकार मिलके हमला करा रही है इस हमले के खिलाफ संसत को कारवाई करनी चाहिए और जो नियाइक प्रक्रिया के अंदर जो फंडमेंटल जुडिशल प्रॉसस है जिसको सुप्रीम कोट और हाई कोट के बहुत सारे जज़ नहीं मान रहे है उन जज़ों का पार्लेमेंट में इंपीच्मेंट होना चाहिए खास तोर से जो जज़ हैं क्योंकि देश में नियाइक प्रक्रिया ये कहती है अगर किसी भी व्यक्ति के जिसके अधिकारों पर प्रभाव पढ़ने वाला है और इस मामले में अगर कोई भी कोट सुनवाई कर रहा है उसको लगता है उस फैसले में किसी व्यक्ति के अधिकार प्रभाव पड़ेगा तो न्याया लेकि ये जिम्मेदार ही बनती है कि उस तबके के ब्रतिनिद्यों को बलाया जाए लेकिन स्टी कानून के मामले में सुप्रीम कोड के जो मानिनी अजज है उन्होंने 30 करोड दलित आधिवासियों के अधिकारों पर कुठारा घात किया और ये जानते हुए कि जो 30 करोड दलित आधिवासि प्रभावित होने वाले हैं उनका कोई नुमाइंदा सुप्रीम कोड के इन जजों के सामने पेश नहीं हुआ सुप्रीम कोट ने उनके किसी भी नुमाइंदे को अपना पक्ष रखने के लिए नहीं बुलाया हम मानते हैं कि जो सामाजिक संगटन है शायद उनको बुलाना वहाँ ठीक नहीं होता लेकिन देश में नैशनल कमिशन फर शेडूल कास्ट है नैशनल कमिशन फर शेडूल ट्राइब है तो सर्वोच नहाया लेको कम से कम इन दो सवेधानिक संगताओं को बलाकर दलित आदिवासिक पक्ष तो पूछना चाहिए था इसलिए हमारा मानना है सुप्रीम कोट के जजों ने जान बूचकर सरकार के साथ हाथ मिलाया और सरकार ने जान बूचके उंची जात के लोगों के अपीजमेंट करने के लिए ये फैसला दिलाया है इसलिए जो एडिशनेट और नी जनरल सुप्रीम कोट में पेश हुए उन्होंने दलित और रादिवासियों के बक्ष को इमानदारी से नहीं रखा और सुप्रीम कोट के इस भावना को उन्होंने हवा दी कि हाँ इस कारणियों का दुर्प्योग हो रहा है हाना कि फैक्ट ऐसे हैं फैक्ट ऐसे हैं अगर सरकार के नैशनल क्राइम रिकार्ट भीरो को भी अगर सुप्रीम कोट ने तलब कर लिया होता तो इन जजों को पता लग गया होता कि उनका जो फैसला है वो केवल परसेप्शन बराधारित है वो सच्चाई बराधारित नहीं है